Placenta is anterior. ये देखें, इस pregnancy में placenta यूट्रस की आगे की दीवार पर लगा हुआ है और बेबी पीछे की तरफ है। Baby Girl या Boy कुछ भी हो सकता है। Placenta is posterior. इस कंडीशन में बेबी आगे की तरफ होता है और placenta यूट्रस की पिछली दीवार पर होता है। Baby Girl या Boy कुछ भी हो सकता है। Lateral placenta. इस पोजीशन में placenta यूट्रस की साइड की दीवारों पर होता है, राइट साइड या लेफ़्ट साइड, और बेबी इसके बराबर में होता है। अगेन बेबी का जेंडर गर्ल या Boy कुछ भी हो सकता है। Placenta is fundal. इस सिचुएशन में placenta यूट्रस के टॉप पर होता है और बेबी इसके नीचे होता है। बेबी का जेंडर लड़का या लड़की कुछ भी हो सकता है। ये तमाम की तमाम नॉर्मल placenta की पोजीशंस हैं और इनका बेबी के जेंडर से कोई ताल्लुक नहीं। लोअर सेगमेंट placenta या placentaprevia. इस कंडीशन में placenta यूट्रस के निचले हिस्से में होता है और बेबी इसके ऊपर होता है। ये placenta की एक एबनॉर्मल पोजीशन है और इस कंडीशन का भी बेबी के जेंडर से कोई ताल्लुक नहीं। तो आज हमने जाना कि placenta एंटीरियर हो या पोस्टीरियर, लेटरल हो या फंडल, अपर सेगमेंट हो या लोअर सेगमेंट, placenta की पोजीशन का बेबी के जेंडर से कोई ताल्लुक नहीं होता। बेबी का जेंडर ultrasound पर सिर्फ बेबी के एक्सटर्नल जेनिटेलिया को देखकर ही बताया जा सकता है। Thank you for watching. Please subscribe. अल्लाह हाफिज़।